Good morning guys welcome back to Nikshri Vlogs तो सुबह के बज रहे हैं सवा दस मीन्स टेन फिफ्टीन और आज काकू और मैं दोनों ही लेट उठे थे। आ, हम नौ बजे के आसपास उठे थे क्योंकि काकू को भी थकान हो रही थी रात को कमेंट्स के रिप्लाई करके और मैं तो वो दिन में इतनी स्ट्रॉन्ग डोज ली थी तो रात को तो पता नहीं क्या हुआ चक्कर ऐसे आए मेरे को मेरे को इतनी नींद आने लग गई। रात को घर पे जाके व्लॉग भी नहीं एडिट कर पाई मैं पहले वाले दिन का वो भी अभी करूँगी। और मैंने इतनी मुश्किल से अभी व्लॉग स्टार्ट किया है बॉडी में ना बहुत बहुत ज़्यादा वीकनेस है ऐसा हो रहा है मैं बस अभी गिरी तो गिरी। मेरे से ना खड़ा भी नहीं रहा जा रहा। और यहाँ पे आज काकू मेरे को लेके आया था, वरना दो तीन दिन से मैं खुद ही आ रही थी पैदल। और रात को बारिश हुई थी तो देखो, यहाँ सारे में दोबारा से पानी भर गया। और इस बारी मैं पानी नहीं निकालूँगी क्योंकि लास्ट टाइम मैंने निकाला था तो मेरे को कोल्ड कफ ये सब हो गया था। वैसे मैंने स्लीपर्स नहीं डाली थी तो काकू ने मना कर दिया। काकू ने बोला कि मैं ये क्लीन कर दूँगा, बैठो ब्लॉग एडिट कर लो। और काकू मेरे को जल्दी लेने आ जाए, इसलिए वो नहा के भी नहीं आया था फ्रेशन अप हुआ था बस। मेरे को लेने, मेरे को लेके फिर आया, मैं नहा धो ली हूँ। मैं अब ब्लॉग एडिट करने बैठ रही हूँ और काकू नहा के पूजा करके फिर आगे कोई काम करेगा। अभी हमारी पूजा भी नहीं हुई है और आज हम लेट हो गए हम सॉरी तो चलो मिलते हैं आपसे थोड़ी देर बाद। वैसे काकू आ गया। काकू से हाय
गुड मॉर्निंग गाइस तो मैं अभी पूजा करके फ्री हुआ था, फिर नीचे से जाके मैं कपड़े लेके आया, कपड़े पहने और मैं साथ में लेके आया मोटू और मेरे लिए ये ब्रेड पकौड़े और कचौड़ी और सब्ज़ी, जो कि मोटू बाथरूम में से कह रहा है, मोटू बाथरूम में क्या हुआ है? तो मोटू मेरे को कह रहा है जो कि मेरे को नहीं खाना चाहिए। ये है वृंदावन का खाना। सुबह सुबह लोग मथुरा, वृंदावन, आगरा साइड में ये चीज़ें ज़्यादा खाते हैं। तो आज हमारे घर पे कुछ बना नहीं था क्योंकि मम्मी पापा जस्ट अभी अभी मतलब यूँ लगा लो आप सुबह नौ दस बजे के आसपास ही आए हैं वो भी वहाँ से मतलब मेरी मौसी के घर से, हरियाणा से। तो अब हम खाने का कुछ था नहीं तो कचौड़ी और ये ब्रेड पकौड़े वगैरह लेके आ गए थे। अब मोटू और मैं साथ में ये बैठ के खाएँगे, फिर मैं मोटू के लिए चाय बनाऊँगा। मोटू अभी वीडियो की एडिटिंग कर रहा है, फिर हमें साथ में बैठ के वॉइस ओवर भी करना है वीडियो का, और एक और वीडियो आज नई वीडियो शूट करनी है।
तो गाइस शाम के बज रहे हैं चार और थोड़ी देर पहले काकू ने मेरे लिए चाय भी बनाई थी, लेकिन हम व्लॉग शूट करना भूल गए। और उससे पहले हमने एक वीडियो को एडिट करके उसको वॉइस ओवर भी किया था। एंड अभी हमने ट्राईपोड निकाला है, एक वीडियो शूट करनी है हमें।
होपफुली वो शूट हो के अभी आज ही वॉइस ओवर हो जाए ताकि हम स्टूडियो में किचन में और न्यू न्यू वीडियोस बना पाए। एक्चुअली क्या हुआ ना कि हमने किचन की फ़र्स्ट वीडियो डाली, ठीक है? वो बनाए हमने फ्राइड राइस जबकि कुछ मीठे से स्टार्टिंग करते हैं, जो कि आप लोगों ने हमें बोला और वो बात सही भी थी। तो हमें ना वीडियो शूट करनी नहीं थी मतलब हम बेसिकली कुछ बनाया नहीं हमने। हमने क्या किया था फ्राइड राइस बनाए थे। तो राइस पहले से ही थे। अब काकू का प्लेन राइस खाने का मन नहीं था तो उसको लगा कि फ्राइड राइस बना देता हूँ। और हमने अपने न्यू किचन का इंडक्शन का भी यूज़ नहीं किया था, हमें चेक भी करना था कि वो कैसे यूज़ होता है, कैसे नहीं, क्योंकि बताते हैं कि जो नॉर्मल गैस गर्म करते हैं ना, उसे बहुत फास्ट गर्म कर देता है। जैसे ही ऑन करोगे ना, बिल्कुल हीट कर देगा वो। <coughs> जो भी बर्तन उस पर रखा है उसे। और हमारे पास आपको पता है कि वीडियो की भी शॉर्टेज थी, इसलिए हमने ना उस दिन ऐसे ही वीडियो शूट कर ली। काकू ने मेरे को एक बार बोला कि शूट कर लो, फिर मैंने कहा नहीं यार, नहीं करते। फिर मैंने शूट कर ली। उसमें हमने कोई वॉइस ओवर भी नहीं किया था, आपने वो शॉर्ट देखी होगी, उसमें हमने सॉन्ग डाल दिया था, लेकिन सबने देख के बोला कि अरे फ़र्स्ट किचन में मतलब ऐसे कोई हेट नहीं दी थी नॉर्मली बोला। <coughs> क्या फ़र्स्ट रसोई में आपने फ्राइड राइस बनाए, मीठा बनाना चाहिए था ये वो। तो अब हम सोच रहे हैं कि कोई भी वीडियो हम यहाँ पे शूट नहीं कर पाएँगे जब तक हम कोई मीठे की वीडियो नहीं निकालते, कोई स्वीट डिश की। तो हमने सोचा मतलब किसी ने हमें ऐसा फोर्स नहीं किया, वो तो हमने ही सोचा कि नहीं यार कुछ मीठा बना लेते हैं। और हमारी जितनी भी पुरानी वीडियोस थी जो मैंने आपको बोला था कि पहले वो डाल देते हैं फिर न्यू वीडियोस हम डालेंगे स्टूडियो की बाहर की, तो पुरानी वीडियोस भी हमारी सारी डल गई है, वॉइस ओवर हो गया है। तो अब बारी है कि हम स्वीट डिश बना दे कोई यहाँ पे, उसकी वीडियो अपलोड कर दे, उसके बाद जितनी भी हमें वीडियोस बनानी है ना, मतलब फ्री हैंड हो जाएगा क्या जो भी बनाना है, जैसे भी बनाना है हम वो बना सकते हैं। तो अभी हम रेडी हो गए हैं और काकू गया है नीचे हेयर स्प्रे लेने के लिए। एंड मैं मौसम दिखाती हूँ आपको, धूप बहुत थोड़ी ही निकली थी, मौसम पूरे टाइम से बहुत अच्छा है। दोबारा से भी हल्की फुल्की बूंदाबांदी हुई थी लेकिन ज़्यादा तेज़ नहीं हुई। ये देखो है ना, हवा देखो कितनी बढ़िया चल रही है। वो पेड़ के पत्ते दिख रहे हैं पौधे के, और छत भी एकदम क्लीन हो गई थी, सुबह वाइपर वगैरह लग गया था यहाँ पे भी। तो चलो एक बारी काकू आ जाता है, फिर मिलते हैं आपसे थोड़ी देर बाद। Guys after a very very long time हम शूट कर रहे हैं, दिखाऊं मैं काकू को? ये रहा काकू, ये हो रहा है हमारा शूट और ये बन रहा है हलवा। और काकू कैसा लग रहा है इतने दिनों बाद शूट करके?
ओ मस्त लग रहा है बिल्कुल जी मज़े आ गए जी।
तो इतना एटीट्यूड क्यों दिखा रहे हो, व्लॉग में भी देख लो। हाँ, हाँ, लगाओ लगाओ ना, लगाओ, बताओ अभी, बताओ अभी, बताओ अभी।
रुक तेरे अभी गरम गरम चम्मच लगा। मेरा फ़ोन है ये तो मैं मेरे
<laughs> तो यार वीडियो हमने शूट कर ली है, एडिटिंग भी हो गई है, अब हम कर रहे हैं वॉइस ओवर। अभी काकू कर रहा है काकू का पार्ट, फिर मेरा वाला जब पार्ट आएगा वीडियो में तब मैं वॉइस ओवर करूंगी। और इतने में मम्मी देके गई है ये चावल, जिसकी मेरे को बहुत ज्यादा जरूरत थी क्योंकि मेरा गला बारी बारी खांसी आ रही थी, तो मेरे को गर्मा गर्म कुछ चाहिए था। एंड काकू कर रहे हैं वॉइस ओवर और टाइम हो रहा है पौने आठ होने वाले हो, साढ़े आठ बजे हमें वीडियो डाली। आप बिलीव करो कि हमारा वॉइस ओवर भी नहीं हुआ अभी तक।
साढ़े सात हो रहे हैं सात भी सात सात तीस।
सेवन थर्टी फाइव हो रहे हैं। जल्दी से कर लेते हैं वीडियो। तो I guess आज के ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड क्योंकि इसके बाद तो हमें वॉइस ओवर ही करना है, मेरे को जल्दी से घर पे भागना होगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए।
See you tata bye bye.